Hello friends, welcome back to my channel unique gardening. और फ्रेंड्स, आज मैं अपने केलानचो की जो कटिंग्स मैंने कुछ टाइम पहले ग्रो की थी, अब वो काफ़ी अच्छी लग चुकी हैं। तो अब इन्हें सेपरेट करने का टाइम आ गया है। तो फ्रेंड्स, कटिंग को सही टाइम पे सेपरेट करने से हमें सही टाइम पे फ्लावरिंग भी मिलती है, क्योंकि अगर हम सेपरेट करेंगे तो इन्हें काफ़ी अच्छा स्पेस मिलेगा और फ्रेंड्स इनमें फ्लावरिंग भी काफ़ी अच्छी आएगी। तो इस टाइम पे फ्रेंड्स मैं अपने जितनी भी केलानचो की कटिंग्स हैं मैंने तीन पॉट में लगा रखी थी और ज़्यादा बारिश की वजह से कुछ कटिंग्स इस पॉट में से मेरी जो डेथ भी हो गई है और जिन कटिंग की थोड़ी बहुत भी बची है उन लोगों को मैं फिर से वापस से ग्रो कर लूँगी फ्रेंड्स। और जिनकी अच्छी रूट्स आ गई हैं फ्रेंड्स उनको मैं अब सेपरेट कर दूँगी। तो फ्रेंड्स इसकी सॉइल मैं तैयार कर लूँगी और आज मैं इसकी सॉइल भी आपके साथ में शेयर करूँगी और इसका जो फर्टिलाइज़र है वो भी शेयर करूँगी और इसके फंगिसाइड और इसकी जो वाटरिंग है, स्पेस है, उसके बारे में भी आपसे बहुत ज़रूरी बातें शेयर करूँगी। तो फ्रेंड्स मेरी वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, पूरी वीडियो देखिएगा। तो अगर आप भी केलानचो की कटिंग्स लगाते हैं तो आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा। और फ्रेंड्स ये केलानचो का एक मदर प्लांट है जिसको मैं पिछले साल परचेस करके लाई थी। तो फ्रेंड्स मैं इसको भी डिवाइड करके लगाऊंगी। तो चलिए फ्रेंड्स मैं इसकी मिट्टी तैयार करती हूँ और फिर आपको बताती हूँ कि केलानचो की जो पौधा होता है उसे किस तरीके की सॉइल मीडियम में मिलाते हैं। फ्रेंड्स इसको ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है, इसे कम पानी की ज़रूरत होती है। तो इसकी मिट्टी हमें इस तरीके से बनानी है कि इसमें पानी ज़्यादा होल्ड ना करे और आपको फ्रेंड्स इसको ना तो शेडी एरिया देना है और ना ही इसे डायरेक्ट सनलाइट में रखना है। इसे ऐसी जगह पे आप रखेंगे फ्रेंड्स कि जहाँ पर से दिन या रात शाम की थोड़ी बहुत धूप इसको मिलती रहे, बाकी सनलाइट पूरा ही आ, मतलब कि शेडी एरिया में भी इसे लाइट मिलता रहे, एकदम अंधेरे में ना रखें। तो फ्रेंड्स ये काफ़ी ग्रो करेगा आपकी गार्डन में और काफ़ी फ्लावरिंग भी देगा। तो फ्रेंड्स इसे पानी बिल्कुल भी पसंद नहीं होता है। तो जब तक आप इसे पानी नहीं दे, जब जब इसकी जो सोइल है वो देखिए फ्रेंड्स मैं बताती हूँ आपको कि इस तरीके से पूरी तरह से सूख ना जाए। देखिए फ्रेंड्स इसकी जो मिट्टी है वो अभी भी गीली है। तो अगर आप इस तरीके से चेक करते हैं और ऊपर पूरी सूखी दिखती है तो आप इसे दो इंच तक भी इस तरीके से देखें और अगर नीचे से इस तरीके की गीली मिट्टी निकलती है तो आप तब भी इसे पानी ना दें, इसको दो दिन बाद पानी दें। तो आप अब समझ रहे होंगे कि मैं जो बताना चाह रही हूँ कि अगर आपको ऊपर से भी ऐसा लगता है कि सूख गई मिट्टी, लेकिन आप खोद के देखते हैं इसकी मिट्टी को तो गीली लगती है, तब भी इसे पानी की रिक्वायरमेंट नहीं रहती है फ्रेंड्स। तो आप अगर इसे बार बार पानी देंगे तो इसकी स्टेम बहुत नाजुक होती है फ्रेंड्स, यहाँ पर से ही इसकी स्टेम पानी की वजह से गल के गिर जाएगी। तो फ्रेंड्स आप इतना ध्यान रखेंगे तो केलानचो आपके गार्डन में हमेशा बने रहेंगे। तो अब बारी आती है फ्रेंड्स कि मैं सारी कटिंग्स को निकाल लूँ और इसकी मिट्टी बनाकर इनको सेपरेट कर दें। तो फ्रेंड्स मैं ज़्यादा सभी को अलग अलग पॉट नहीं दूँगी। फ्रेंड्स, मैं बड़ी बड़ी जो कटिंग्स है और जो छोटी छोटी कटिंग्स है उनको इक्वली एक ग्रुप बनाकर एक बड़े से पॉट में रखूँगी ताकि जब फ्लावर आए तो काफ़ी अच्छा लुक आए। तो इसे सेपरेट नहीं करूँगी जैसे मैंने गुलदाउदी की करी थी। आ, मैं एक पॉट में तीन से चार आ, अपनी कटिंग्स को ग्रो करूँगी और पॉट जो मैंने आपको बताए थे तो पॉट फ्रेंड्स ये हैं और ये काफ़ी बड़े हैं तो मैं यही सोच रही हूँ कि इतने बड़े पॉट में सिंगल कटिंग्स लगाना ठीक नहीं रहेगा क्योंकि इसमें वाटरिंग ज़्यादा होगी। तो फ्रेंड्स मैं इसमें चार या पाँच कटिंग सेपरेट करूँगी और फिर उसके बाद में इन कटिंग्स को सोचूँगी कि बाकी और कितनी लगानी है। तो सबसे पहले तो फ्रेंड्स मैं इस मदर प्लांट को सेपरेट करूँगी। फ्रेंड्स मेरे पास में चार केलांचो के प्लांट हैं और चारों की कटिंग्स लगी हुई है और इसमें मदर प्लांट्स भी हैं तो मैं पहले मदर प्लांट्स को अलग कर लेती हूँ, उसके बाद में फिर कटिंग्स को करूँगी। और फ्रेंड्स ये जो सॉइल मीडिया है फ्रेंड्स वो इस तरीके से है कि एक पार्ट मैंने इसमें सैंड की ली है और एक पार्ट मैंने राइस हस्क लिया है। राइस हस्क फ्रेंड्स हमारे पास में कोकोपीट का काम करता है और ये मिट्टी को काफ़ी हल्की भी बनाता है, जिससे इसकी जो केलांचो है उसकी जड़ को फैलने का मौका भी मिलता है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स ये जो मॉइस्चर है उसको इतना होल्ड करके नहीं रखता जितना कि कोकोपीट रखता है तो मैं इसमें कोकोपीट बिल्कुल भी नहीं डालूँगी फ्रेंड्स, क्योंकि बारिश के बाद में फ्रेंड्स कुछ टाइम ही धूप तेज़ निकलती है, उसके बाद में फ्रेंड्स धूप की जो तेज़ी रहती है वो कम हो जाती है। तो फ्रेंड्स कोकोपीट पानी को होल्ड करके रखेगी और ठंड के मौसम में फ्रेंड्स पानी केलांचो के लिए काफ़ी नुकसानदायक होगा। अगर गलती से भी ज़्यादा पानी डल जाता है तो फ्रेंड्स वो गल जाएगा। और इसकी जगह मैं फ्रेंड्स ये काउडंग कंपोस्ट ले रही हूँ तो ये कोको पीट जो होती है फ्रेंड्स उसके जैसा ही थोड़ा सा पानी को होल्ड करता है तो ये थोड़ा पानी होल्ड कर लेगा। और इसके अलावा ये गार्डन सोइल है। इसमें फ्रेंड्स मैं थोड़ा सा एप्सम सॉल्ट डालूँगी क्योंकि मैं कटिंग को अगर निकाल के लगाऊँगी तो थोड़ा उन्हें शौक लगेगा तो ये शौक से बाहर आने में उनकी हेल्प करेगा। इसके अलावा फंगिसाइड डालना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स तो आप इसको फंगिसाइड भी डालिए। तो मैं थोड़ा सा फंगिसाइड डालूँगी फ्रेंड्स, क्योंकि मैं पानी जब इसमें डालूँगी तो ये फंगिसाइड वाला ही डालूँगी तो फंगिसाइड इसमें मिल जाएगा। बाकी थोड़ा सा मैं इसमें सॉइल में ऐड कर दूँगी। इसके अलावा फ्रेंड्स नीम खली डालना बहुत ज़रूरी होता है तो मैं इसमें नीम खली भी ऐड करूँगी। तो मैं एक मुट्ठी के करीब नीम खली इसमें ऐड करूँगी ताकि इसमें चींटी और कीड़े, इंसेक्ट जो हैं वो ना हो। और इसके अलावा जो नीम खली होती है फ्रेंड्स, उसमें ऑयल ऑयली सेप्टम होते हैं फ्रेंड्स तो वो हमारी जो केलांचो की पत्तियाँ हैं उसको नरिश करेगी।
और काफ़ी अच्छा इफ़ेक्ट भी पड़ेगा। इसके अलावा फ्रेंड्स केलानचो में बोन मिल पाउडर का जो असर देखा जाता है वो काफ़ी अच्छा होता है। ये इसकी स्टेम को काफ़ी मजबूत करता है क्योंकि इसकी स्टेम बहुत नाजुक आती है फ्रेंड्स, तो आप बोन मिल का भी ये यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप बोन मिल नहीं यूज़ करना चाहते हैं तो इसको अवॉइड करके सुपर फास्फेट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि पत्थरों के चूरे से बना होता है, वो बोन मिल का काम कर सकता है। तो फ्रेंड्स आप उसको यूज़ कर सकते हैं, वो आपको ऑनलाइन मिल जाएगा, तो आप वहाँ से परचेज़ करके बोन मिल की जगह आप यूज़ कर सकते हैं अपनी सॉइल में। और मैं थोड़ा सा बोन मिल डाल देती हूँ, तो एक चम्मच के करीब फ्रेंड्स मैं बोन मिल इसमें मिला दूँगी। तो फ्रेंड्स ये हो गई मेरी मिट्टी तैयार। अब मैं इसे मिक्स कर लेती हूँ और फिर उसके बाद में हम कटिंग को निकाल कर देखते हैं कि कितनी ग्रोथ हुई है। सॉइल मिक्स तो फ्रेंड्स तैयार कर लिया है मैंने और अच्छे से मिक्स भी हो गया है। अब बारी आती है फ्रेंड्स इसके कटिंग को निकालने की। तो मैं सबसे पहले ये वाली कटिंग्स निकालूंगी फ्रेंड्स, तो मैं इसी में निकाल लेती हूँ, तो इस तरीके से। और फ्रेंड्स ये देखिए कटिंग्स निकल गई है, इसकी रूट्स भी काफ़ी अच्छी है। तो फ्रेंड्स इसमें काफ़ी रूट्स बड़ी नहीं आती, नाजुक सी छोटी छोटी सी रहती हैं, आप देख रहे होंगे फ्रेंड्स। तो इस तरीके से कटिंग्स लगी है, ये बहुत छोटी सी कटिंग्स है फ्रेंड्स। और एक कटिंग्स ये है, इसकी भी रूट्स काफ़ी अच्छी निकली हुई है। ये दो कटिंग्स है फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर रख देती हूँ। इसके अलावा एक ये है छोटी सी। तो फ्रेंड्स जो केलानचो रहता है ना, उसकी जो बाल भी आते हैं ना हमारे, उससे भी छोटी छोटी सी इसकी रूट्स होती है, बारीक सी। तो आपको मैं एक कटिंग की निकाल कर दिखाऊंगी फ्रेंड्स, बाकी की सबकी नहीं निकाल पा रही हूँ मैं, क्योंकि मुझे डर लग रहा है कि मैंने काफ़ी टाइम से इसे ग्रो कर रखा है। और चलिए फ्रेंड्स मैं आपको इसकी निकाल कर दिखाती हूँ। इसे थोड़ा सा मैं फंगिसाइड के पाउडर में डुबा दूंगी तो ये निकल आएगी। तो मैंने फंगिसाइड का पाउडर बना रखा है, पानी सॉरी पाउडर डाल के इसका पानी तैयार कर रखा है। तो मैं इसे यहाँ पर डुबा कर आपको दिखाती हूँ। पानी में फ्रेंड्स बहुत जल्दी से इसकी जो रूट्स हैं वो निकल जाएंगी, तो आपको पता चल जाएगा कि इसकी ग्रोथ कितनी अच्छी चल रही थी। देखिए फ्रेंड्स इसकी रूट्स आप देख पा रहे होंगे, काफ़ी अच्छी ग्रोथ है फ्रेंड्स। और अभी हम जब इसे सेपरेट कर देंगे तो इसे एक स्पेस मिल जाएगा खाली सा, तो ये काफ़ी अच्छी ग्रोथ करेगी। तो देख रहे हैं फ्रेंड्स आप कि ये सारी रूट्स हैं। तो चलिए फटाफट से अब हम इन सबको निकाल लेते हैं और फिर इसके बाद में इनको हम सेपरेट कर देंगे। तो बहुत सारी कटिंग है फ्रेंड्स और मुझे बहुत सारे पॉट भी चाहिए होंगे। तो इसलिए मैंने डिसाइड किया था कि मैं एक ही पॉट में इन सारी कटिंग्स को लगाकर सेपरेट कर दूँगी, क्योंकि देखिए, और ये इसकी, अब मैं इस वाली को खाली कर लेती हूँ फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये मदर प्लांट को भी निकाल लिया है और ये सारी जो कटिंग्स है मैंने वो भी निकाल ली हैं। मैंने इसमें इतनी मिट्टी रहने दी है ताकि ये डिस्टर्ब ना हो ज़्यादा। और बहुत सारी कटिंग हो गई है फ्रेंड्स, देखिए तो बहुत सारे प्लांट भी तैयार हो जाएँगे। अब मैं इसे, इसको दो भाग में कर दूँगी डिवाइड और फिर उसके बाद में इस बड़े से पॉट में लगाऊँगी और ये जो सारी कटिंग्स है उन्हें छोटे छोटे से पॉट में ही शिफ्ट करूँगी जिसमें मैंने कटिंग ग्रो कर रखी थी। तो फ्रेंड्स, मैं ग्रो करने के बाद में आपसे मिलती हूँ। तो फाइनली फ्रेंड्स, देखिए मैंने सारी कटिंग्स ग्रो कर दी है। मैंने एक मदर प्लांट था फ्रेंड्स, उसको भी मैंने डिवाइड कर दिया था और अब मैंने उसे फंगिसाइड लगा के इस बड़े से पॉट में शिफ्ट कर दिया है, जिसमें मैंने कटिंग लगा रखी थी फ्रेंड्स। मैंने वही सारे प्लांट लिए हैं क्योंकि मुझे पता है कि बड़े प्लॉट, बड़े पॉट लेने से फ्रेंड्स पानी भी ज़्यादा इसमें जाता है, तो मैं नहीं चाहती कि इसमें इसकी स्टेम गल जाए, इसलिए मैंने इसमें लगा दिया है फ्रेंड्स। और अब मैं इसमें पानी डाल दूंगी। तो ये फंगिसाइड वाला पानी है फ्रेंड्स और मैं फंगिसाइड वाला पानी सब में ही ऐड करूंगी। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने सब में पानी डाल दिया है और पानी धीरे धीरे ड्रेन आउट हो रहा है। छोटी छोटी जो कटिंग बची थी फ्रेंड्स वो मैंने इसे पुराने से पॉट में लगा दी है और इसके बाद मैं फ्रेंड्स पानी तभी डालूंगी जब इसकी मिट्टी पूरी तरीके से सूख जाएगी। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके बताइएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। फिर मिलते हैं किसी नई प्लांट की जानकारी के साथ में। तब तक के लिए take care and bye bye.